हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे गांधी जी का जो प्रथम सत्याग्रह था वह था चंपारण सत्याग्रह। उसके बारे में हम देखेंगे। गांधी जी का भारत में यह प्रथम सफल आंदोलन था। इन्होंने तीन कठिया प्रणाली के विरोध में चंपारण में सत्याग्रह किया था। चंपारण के किसानों को नीलहे जमींदारों से मुक्ति दिलाई थी। इसी आंदोलन के दौरान गांधी जी को महात्मा की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर ने दिया था तथा किसानों की जो हालत थी, उनकी हालत को देखकर राजकुमार शुक्ल ने गांधी जी को चंपारण आने का आमंत्रण दिया था। तब गांधी जी चंपारण आकर चंपारण सत्याग्रह किया था। 1917 में गांधी ने साबरमती आश्रम की पुनर्स्थापना की थी अहमदाबाद में साबरमती नदी के तट पर। अब हम देखेंगे खेड़ा और अहमदाबाद आंदोलन। गांधी जी 1918 ईस्वी में गुजरात में खेड़ा आंदोलन किया था, जो कि किसानों की समस्या से संबंधित था, तथा अहमदाबाद आंदोलन अहमदाबाद में किया था, जो कि श्रमिक विवाद का इसमें सफलतापूर्वक नेतृत्व किया। इसमें कॉटन टेक्सटाइल मिल मालिक, मजदूरों के बीच मजदूरी बढ़ाने तथा प्लेग बोनस में कटौती से संबंधित यह विवाद था। चूँकि अहमदाबाद में प्लेग की समाप्ति के बाद मिल मालिक जो थे वह प्लेग बोनस को समाप्त करना चाहते थे, जबकि जो श्रमिक थे इस बोनस की बढ़ती महंगाई का हिस्सा मान रहे थे। ऐसे में गांधी जी ने श्रमिकों के पक्ष में आंदोलन किया और उनकी मांग को समर्थन समर्थन दिया तथा स्वयं भी वह भूख हड़ताल पे बैठे थे और फिर श्रमिकों को 35% बोनस दिए जाने की घोषणा करवाई। इस मांग को स्वीकार किया, तब जाकर जब इस मांग को मजदूर मालिक ने स्वीकार कर लिया, मिल मालिक, तब जाकर यह आंदोलन समाप्त हुआ था। इस मिल मालिकों में एक थे अम्बालाल साराभाई, जो कि गांधी जी के साबरमती आश्रम का जो निर्माण हो रहा था तो उसमें वो अधिक मात्रा में धन दान किए थे। अब हम देखेंगे रॉलेट एक्ट, जो है था कि अंग्रेजी शासन के विरुद्ध जो बढ़ रही क्रांतिकारी थी वह उसी गतिविधि को कुचलने के लिए अंग्रेजों ने इस एक्ट को पारित किया था। चेम्सफोर्ड द्वारा किंग्स न्यायपीठ के न्यायाधीश और सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता में यह रॉलेट एक्ट पारित हुआ। इस समिति के सुझाव के आधार पर ही फरवरी 1919 में केंद्रीय विधान परिषद में दो विधेयक भी पेश किया गया था, जिसमें कि एक विधेयक परिषद के भारतीय सदस्यों के विरोध के बावजूद भी पारित कर दिया गया।
मार्च 1919 में जो पारित विधेयक था उसी को हम रॉलेट एक्ट या रॉलेट अधिनियम के नाम से भी जानते हैं। इस अधिनियम के तहत जो था सरकार बिना चाहे, जिसको चाहे, जब चाहे वह मुकदमा चला के जेल में बंद कर देती थी। इसलिए इस कानून को हम बिना वकील, बिना अपील और बिना दलील का कानून भी कह सकते हैं। भारतीय जनता ने इसे काला कानून कहकर इस एक्ट की आलोचना की थी। गांधी जी ने इसी रॉलेट एक्ट की आलोचना में इसके विरुद्ध सत्याग्रह भी किया और सत्याग्रह सभा की स्थापना की तथा 6 अप्रैल 1919 को उनके अनुरोध पर देश में हड़ताल का आयोजन भी हुआ था। आंदोलन, इसी आंदोलन के दौरान जब गांधी जी को दिल्ली प्रवेश के प्रयास में गिरफ्तार किया गया, जिससे देश भर में आक्रोश फैल गया था, तब गांधी जी को बम्बई ले जाकर रिहा कर दिया गया। आज हम इतना ही देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे जालियांवाला बाग हत्याकांड कैसे हुआ। Thank you.